हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूं दिलीप और दोस्तों आप देख रहे हैं D S helping forever YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपके इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जय प्रकाश विश्वविद्यालय छपरा टीडीसी part 2 सत्र दो हज़ार सत्रह और बीस का ऑनलाइन form फिलअप कैसे करेंगे। इसका ऑनलाइन आवेदन का लिंक एक्टिव हो चुका है, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक form फिलअप करके दिखाऊंगा ताकि आपको अच्छे से form फिलअप करने में कोई दिक्कत ना हो, कोई गड़बड़ी नहीं हो। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड वाले बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लें ताकि मैं जो भी इस तरह का वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है ऑफिशियल वेबसाइट जहां से आपको टीडीसी part 2 सत्र दो हज़ार सत्रह बीस का ऑनलाइन आवेदन form फिलअप करना है। आप देख सकते हैं JPU results dot in, ये है ऑफिशियल वेबसाइट। इस वेबसाइट का लिंक यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से भी क्लिक करके आप आ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा सबसे पहले online examination form of T D C part two examination दो हज़ार उन्नीस। तो दोस्तों ये जो लिंक आपको दिखाई दे रहा है online examination form of T D C part two examination दो हज़ार उन्नीस, यहाँ पे दोस्तों दो तरह के कोर्स होते हैं, एक होते हैं ऑनर्स, एक होता है जनरल। तो ऑनर्स वाले इस लिंक के माध्यम से अप्लाई करेंगे, जैसे यहाँ क्लिक करेंगे ये form खुल जाएगा। और जो जनरल से स्टूडेंट हैं उनके लिए एक अलग से यहाँ लिंक आएगा, अभी उनका लिंक एक्टिव नहीं हुआ है। तो दोस्तों दोनों का सेम ही प्रोसेस है, थोड़ा सा का अंतर है, बट अगर कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे ऑनर्स वाले का ऑनलाइन आवेदन करके दिखाता हूँ कि कैसे आपको आवेदन करना है। इस मैं लिंक पे क्लिक करूंगा, आपको भी यहीं पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले ही लिखा हुआ है examination form of T D C part two honours examination. यहीं पे आपको क्लियर कर लेना है कि अगर आप ऑनर्स से exam देने वाले हैं तो आप ऑनर्स से form भरेंगे। जनरल वाले जो व्यक्ति हैं, जो जनरल के स्टूडेंट्स हैं, वो जनरल यहाँ पे अपना कंफर्म कर लेंगे, श्योर हो लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब उसके बाद से क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना नाम भरना है, डेट ऑफ बर्थ भरना है, उसके बाद से फादर नेम, उसके बाद से मोबाइल नंबर अपना भरना है, नेशनलिटी यहाँ भरना है, मदर नेम भरना है, और आप अपना यहाँ पे फुल एड्रेस लिखेंगे, जैसे कि मान लीजिए विलेज, पोस्ट, थाना, उसके बाद से डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद से सिटी में आप डिस्ट्रिक्ट डाल सकते हैं, जैसे गोपालगंज हो, सीवान हो। उसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे अपना स्टेट फिल करना है, उसके बाद से कंट्री फिल करनी है, उसके बाद से दोस्तों आपका एक ईमेल आईडी यहाँ पे फिल करनी है। दोस्तों ईमेल आईडी यूनिक होना चाहिए, ईमेल आईडी का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। उसके बाद से आप अपना यहाँ पे एरिया पिन कोड डालें, उसके बाद से यूनिवर्सिटी रोल नंबर। दोस्तों ये रजिस्ट्रेशन पे आपका लिखा रहता है कि आपका यूनिवर्सिटी का रोल नंबर क्या है। उसके बाद से रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डालना है। दोस्तों रजिस्ट्रेशन नंबर बड़ा होता है, आप देख सकते हैं अपने पंजीयन पे JPU स्लैश दो हजार सत्रह उन्नीस ऐसे करके लिखा रहता है और बहुत बड़ा होता है। तो यह पूरा रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे फिल करेंगे स्लैश के साथ।
ठीक है। उसके बाद स्क्रिप्ट ऑफ एग्जामिनेशन, दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन होता है, देवनागरी और रोमन। आप अपने एग्जामिनेशन के अनुसार देवनागरी और रोमन यहाँ पे चूज करेंगे। उसके बाद से रजिस्ट्रेशन ईयर, तो रजिस्ट्रेशन ईयर आप अपना यहाँ पे दो हज़ार सत्रह भरेंगे, जो सत्रह बीस के स्टूडेंट है। दोस्तों अगर जो लोग यहाँ पे प्रीवियस ईयर्स के जो स्टूडेंट्स हैं जिनका part 2 प्रमोटेड है वो भी आवेदन कर सकता है। तो वो अपना यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन ईयर है, सपोज वो पंद्रह का रजिस्ट्रेशन है तो यहाँ पे पंद्रह भरेगा, चौदह का रजिस्ट्रेशन है तो चौदह भरेगा। यानी कोई दूसरे सत्र का स्टूडेंट है तो भी यहाँ पे ये आवेदन कर सकता है, वो उस केस में आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन ईयर अपना ही भरें। उसके बाद से यहाँ पे अपना कैटेगरी चूज करना है, general, S C, S T, O B C. उसके बाद से मेल फीमेल आप अपना चूज कर लें जेंडर, और उसके बाद से मैरिटल स्टेटस चूज करना, मैरिड है कि अनमैरिड है। उसके बाद से रिलीजियंस आपको यहाँ पे चूज कर लेनी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं इस form को फिल करके और यहाँ पे सबमिट करके आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने जैसे जैसे आपको बताया वैसे वैसे मैंने form को फिलअप कर लिया। मैं आपको बता दूं यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर वही भरा है जो हमारे रजिस्ट्रेशन form पे जो रहता है, जो रजिस्ट्रेशन स्लिप है उस पर रहता है। और उसके बाद से मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी भरा है, इसको हम कर लेते हैं कॉपी, कंट्रोल सी मैंने कर लिया। अब यहाँ करेंगे सबमिट। जैसे यहाँ सबमिट करेंगे फ्रेंड्स तो ये form सबमिट हो जाएगा और यहाँ पे आपको एक form नंबर जनरेट हो जाएगा। देख सकते हैं इस form को भी आपको कॉपी कर लेनी। तो दोस्तों आप इसे अच्छे से लिख भी सकते हैं, तो मैं इसे कर लेता हूँ कॉपी और उसके बाद से हम करेंगे यहाँ पे click here for log in and submit your part one या part two examination and other details. ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे करेंगे क्लिक। जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो ये पूछेगा आपका ईमेल आईडी और form नंबर। तो मैं यहाँ पे form नंबर कॉपी किया था, मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे ईमेल आईडी डालेंगे, तो मैंने बताया था दोस्तों कि आपको ईमेल आईडी अच्छे से लिखना है जो आपको याद रहे, जो आपका ईमेल आईडी है। ठीक है दोस्तों, तो आपको कोई सा अलग अलग ईमेल आईडी नहीं लिखना है। तो मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी लिख दिया, उसके बाद एग्जामिनेशन form नंबर लिख दिया। अब यहाँ करेंगे सबमिट। जैसे यहाँ सबमिट करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका नाम शो कर दिया, welcome Ramu Kumar, और यहाँ पे submit part one, part two and other details पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ओपन होगा। और ये है यहाँ पे आ, थोड़ा सा आपको ध्यानपूर्वक form को फिलअप करना है। आप एक बार देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले आपको जो पूछेगा कॉलेजिएट और नॉन कॉलेजिएट। तो यहाँ पे दोस्तों जो इस सत्र के लिए जो form आया हुआ है, ये सत्र जो है सत्रह और बीस के लिए form भरा रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉलेजिएट चूज करना है। जो सत्रह बीस वाले स्टूडेंट है वो यहाँ पे part 2 का form भरेंगे तो कॉलेजिएट चूज करेंगे। जो स्टूडेंट किसी दूसरे सत्र के हैं और ये form भर रहे हैं, उनका या तो प्रमोटेड होंगे या फेल होंगे, तो वो यहाँ पे नॉन कॉलेजिएट चूज करेंगे। चलिए ये क्लियर हो गया। अब आपको यहाँ पे अपना कॉलेज का नाम चूज करना है, तो आप जिस कॉलेज से भी पढ़ाई कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, वो आपको यहाँ पे अपना चूज कर लेनी है। उसके बाद से दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कंपोजिशन सब्जेक्ट्स, आपको कंपोजिशन सब्जेक्ट आपका क्या है वो आपको यहाँ पे चूज करना। मैं थोड़ा सा जूम करने वाला हूँ इसको, आप देख सकते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे।
देखिए यहाँ पे कंपोजिशन सब्जेक्ट क्या है, तो आप अगर पिछली बार exam दिए हैं तो आपको पता होगा कि आपका कंपोजिशन सब्जेक्ट क्या है। तो मैं यहाँ पे चूज करने वाला हूँ हिंदी सौ मार्क्स का। उसके बाद आपका स्ट्रीम यहाँ पूछेगा कि आप साइंस से हैं या आर्ट्स से हैं या कॉमर्स से। तो दोस्तों मैं यहाँ पे साइंस का form भरने वाला हूँ, मैथ ग्रुप ऑनर्स है इसका, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे डालूंगा मैथमेटिक्स, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पे स्पेशल ग्रुप को आपको छोड़ देना है। फर्स्ट सब्सिडरी नेम आपका क्या है वो आपको यहाँ पे फिल करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं आपको ऐसे भरना है, सब्सिडरी वन में आपको क्या भरना है, सब्सिडरी टू आपका पेपर क्या है वो भरना है। अब देखिए दोस्तों नॉन कॉलेजिएट में होगा क्या कि या तो वो किसी सब्जेक्ट में फेल होगा या किसी सब्जेक्ट में प्रमोटेड होगा, तो उनको वही सब्जेक्ट यहाँ पे चूज करना है जिसका वो exam देगा, जिसमें वो फेल है। तो दोस्तों आप ध्यान से सुने, यहाँ पे not appearing का भी ऑप्शन है। अगर वो इसमें सब्जेक्ट में फेल नहीं है किसी में तो वो यहाँ पे एक्स यानी not appearing का यहाँ पे चूज करेगा। अगर वो ऑनर्स में प्रमोटेड है तो केवल ऑनर्स यहाँ पे लिखेगा, ऑनर्स सब्जेक्ट ही केवल यहाँ लिखेगा। यहाँ पे फिजिक्स को हटा देगा, यहाँ एक्स कर सकता है और यहाँ भी वो एक्स कर सकता है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया किस कर, कंडीशन में इस, इस तरह भरना form आपको, वो प्रीवियस ईयर्स का प्रीवियस ईयर्स का स्टूडेंट है और प्रमोटेड है या फेल है, तब जाके वो यहाँ पे इस तरह से form को फिलअप करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये समझ में आ गई। तो चलिए मैं आगे आपको बताता हूँ। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, उनका टीडीसी पार्ट वन का पूरा डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है, जैसे पासिंग ईयर, उसके बाद से रोल नंबर और कंपोजिशन सब्जेक्ट आपको अगेन यहाँ पे भरना है। और उसके बाद से मार्क्स ऑफ हिंदी, आपको हिंदी में कितना नंबर मिला वो आपको यहाँ पे फिल करना है। और उसके बाद से यहाँ पे नॉन हिंदी लैंग्वेज इंग्लिश या उर्दू होगा तो वो आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है। उसके बाद से टोटल ऑनर्स थ्योरी, आपके ऑनर्स में कितना थ्योरी है और कितना प्रैक्टिकल मार्क्स है वो आपको भरना है। फर्स्ट सब्सिडरी का क्या नाम है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फर्स्ट सब्सिडरी फिजिक्स भरा है, तो मैं जाहिर सी बात हूँ यहाँ पे फिजिक्स ही चूज करूंगा, लिखूंगा। उसके बाद से यहाँ पे पूछ रहा है फर्स्ट सब्सिडरी में आपका थ्योरी में कितना नंबर है, तो वो आपको यहाँ पे भरना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं भर रहा हूँ। उसके बाद से प्रैक्टिकल मार्क्स, अगर आपके फिजिक्स में प्रैक्टिकल मार्क्स है तो आप भरेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। तो मैंने यहाँ पे फिजिक्स चूज किया है तो यहाँ पे प्रैक्टिकल मार्क्स होता है, तो मैं यहाँ पे प्रैक्टिकल मार्क्स भी यहाँ पे फिल करूंगा। उसके बाद से यहाँ पे सेकेंड सब्सिडरी का नाम पूछ रहा है तो आपको सेकेंड सब्सिडरी का नाम भरना है। तो आप अपने अनुसार यहाँ पे सब चीज form को फिलअप करेंगे। और पूछ रहा है कि सेकेंड सब्सिडरी का थ्योरी का मार्क्स क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फिल करूंगा जो थ्योरी का मेरा मार्क्स है, तो आप अपने अनुसार। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रैक्टिकल मार्क क्या है, तो वो आप अपने अनुसार यहाँ पे सारा चीज form को फिलअप करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे ये नीचे वाला जो बॉक्स दिया है आपको छोड़ देना है। ये किस लिए भरना है, जो बंदा यहाँ पे नॉन कॉलेजिएट चूज करेगा, यहाँ ऊपर में आप देख सकते हैं, यहाँ जो ऊपर जो यहाँ दिया हुआ है नॉन कॉलेजिएट और नॉन कॉलेजिएट, जो प्रमोटेड है, फेल है, प्रीवियस सेशन का वो बंदा है, प्रीवियस सत्र का बंदा है, पिछले सत्र का, तो वो अगर प्रमोटेड है और part 2 के लिए आवेदन करना चाहे तो वो बंदा यहाँ इस form को फिलअप करेगा, part 2 का डिटेल्स देगा, क्योंकि उसके पास part 2 का डिटेल्स है। और जैसे ये form को फिलअप करेगा तो ये पता चल जाएगा कि वो किस विषय में प्रमोटेड था। तो दोस्तों उस कंडीशन में आपको जैसे जैसे आपका लिखा हुआ है part 2 डिटेल्स में पासिंग ईयर, रोल नंबर और जितना आपने कंपोजिशन में पाया वो आपको लिखना है, हिंदी में पाया वो लिखना है, और marks of Hindi non Hindi language वो भी आपको लिखना है, टोटल ऑनर्स थ्योरी आपको कितना मिला वो लिखना है, प्रैक्टिकल सब्सिडरी, सेम वही चीज आपको यहाँ पे part 2 के डिटेल्स में भरनी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से आपको ध्यान रखनी है, इस तरह से form को फिलअप करनी है। तो चलिए मैं इस form को फिलअप करके और सबमिट करता हूं और सबमिट करके आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे फिलअप कर लिया, अब यहाँ करेंगे सबमिट। जैसे यहाँ सबमिट करेंगे तो आपको यहाँ पूछेगा आपका फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों फोटो का साइज दो सौ बाई दो सौ पिक्सल का होना चाहिए और पच्चीस के बी का होना चाहिए, पच्चीस के बी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, और सिग्नेचर का यहाँ पे साइज देख सकते हैं सौ बाई दो सौ पचास पिक्सल का होना चाहिए और यहाँ पे पचास के बी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो चलिए मैं यहाँ पे फोटो चूज करता हूँ और फोटो चूज करने के बाद से मैं यहाँ पे अपलोड करके भी आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे फोटो चूज कर लिया। अब यहाँ करेंगे सिग्नेचर को चूज और उसके बाद से करेंगे यहाँ पे अपलोड। अगर कोई गड़बड़ी आएगी तो यहाँ पे एरर आएगा, नहीं तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पे अपलोड हो जाएगा और form सबमिट हो जाएगा। आप देख सकते हैं इमेज टू बिग, यहाँ एरर आ रहा है, not saving, press back button and select file again. तो यहाँ पे इस तरह का एरर आ रहा है, इसका मतलब इमेज में कोई ना कोई गड़बड़ी है, या तो बड़ा है या फाइल साइज छोटा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं इसको चलता हूँ बनाने, ये है तेईस के बी का, बट यहाँ पे फाइल साइज बोल रहा है दो सौ तेरह बाई दो सौ तेरह का, उस साइज में आपको यहाँ पे बनाना है। तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ दोस्तों। तो चलिए मैं इसको बनाता हूँ दो सौ बाई दो सौ पिक्सल का। तो यहाँ पे मैं करूँगा रिसाइज, और दोस्तों अगर आपके पास नहीं है तो आप साइबर कैफे में जाके और उनसे बोलिएगा कि इस तरह से आप पिक्सल में बना दें। मैं यहाँ पे करता हूँ सेव। अब मैं यहाँ पे सेव कर लिया है। अब उसके बाद से पचास के बी का इमेज मांग रहा है, सौ बाई दो सौ पचास का। तो मैं इसे फिर से करूंगा पेंट में जाके रिसाइज, और रिसाइज करने के बाद से मैं इसे दोबारा से करूंगा अपलोड, ये और उसके बाद से अपलोड हो जाएगा। अब हम करेंगे यहाँ पे दोबारा से फोटोग्राफ्स को चूज, क्योंकि मैंने साइज को चेंज कर लिया है, और सिग्नेचर को दोबारा से यहाँ करेंगे चूज और फिर से करेंगे यहाँ पे अपलोड। दोबारा से मैं यहाँ पे अपलोड कर दिया हूँ दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और प्लीज इस वीडियो को एक बार जरूर लाइक कर दें। देख सकते हैं यहाँ पे form सबमिट हो चुका है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसको प्रिंट आउट करना है और प्रिंट आउट करने के बाद से कुछ डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको कॉलेज में जमा करना होता है। दोस्तों अगर आपने पुराने वाले वीडियो नहीं देखा है, मैंने उसमें पूरा डिस्कस किया हुआ है, बताया हुआ कि किस किस डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको कॉलेज में जमा करना है और कितना फी है और इसका लास्ट डेट आवेदन करने का क्या है, तो उसका लिंक यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या आई बटन पे मिल जाएगा। वहां से क्लिक करके आप उस वीडियो को पहले देख लें, उसमें इंस्ट्रक्शन मैंने दिया हुआ है, नोटिफिकेशन के पूरी जानकारी दी हुई है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज एक बार लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए D S helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।